कोरोना से आज पूरी दुनिया संक्रमित है दुनिया के संपन्न देशों में हर रोज कोरोना के मामले और मौत के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं इन सब के बीच एक विज्ञानिक अग्रें से थोड़ी राहत की सांस ये दुनिया ले सकती है एक स्टड़ी में ये बात सामने आ रही है कि गर्मी बढ़ेगी तो हो सकता है कि कोरोना के कहर में कमी आए कोरोना की जरिले वारास से बचने के लिए हर मुमगिन कोशिश की जा रही है लेकिन कोशिशों से आगे एक उमीद मौसम है दुनिया की बड़े बड़ी उनिवस्टी और संस्तानों से ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि ठंड जाएगी मौसम बदलेगा गर्मी होगी और तापमान का पारा चड़ेगा तो कोरोना की गर्मी उतरेगी और वो खत्म होगा वैसे ही हिंदुस्तान में इस वक्त पारा थोड़ा नीचे है लेकिन जैसे ही सूरज की तपिश बड़ेगी कोरोना से बचने की उमीद भी बड़ेगी यह उमीद दुनिया के जाने माने Massachusetts Institute of Technology यानी MIT ने जगाई है इस इंसिट्यूट के एक तासा अध्यान के मताबिक मौसम अगर गर्म और नर्मी भरा होगा तो इसे कोरोना वाइरस के फैलने की आशंका बहुत कम हो जाएगी जिन देशों में तापमान का पार तीन से सत्रा डिग्री सेलसियस के बीच रहा और नमी चार से नौ ग्राम प्रती क्यूबिक मीटर रही वहाँ कोरोना वाइरस के मामले 90 फीजदी पाए गए हैं जबकि जिन देशों में पार 18 डिग्री से जाधा रहा और नमी 9 प्रतीशत क्री क्यूबिक मीटर से जाधा रही वहाँ पर ऐसे मामले सिर्फ 6 फीजदी सामने आए हैं MIT की ये रिपोर्ट कम से कम भारत के लिए बहुत सुकुन देने वाली है मौसम विभा की माने तो आने वाले दिनों में भारत में तापमान का बारा चड़ने वाला है कोरोना वाइरस जूड़ी ऐसी ही और बिगई कबरों को सबसे पहले पाने के लिए बने रहे हमारे साथ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऐसी ही लिटेस्ट और इंटरस्टिंग न्यूस के लिए